Hello friends, welcome to this video. In this video we shall discuss the important events of Indian history that took place on 6th of August. 6 August से रिलेटेड टोटल दो इवेंट्स डिस्कस करेंगे हम। जो पहला इवेंट है वो ये कि आज ही के दिन एक Newspaper की शुरुआत हुई थी and that newspaper was Bande Mataram. It was founded by Bipin Chandra Pal. साथ साथ इस Newspaper से रिलेटेड एक कन्फ्यूजन भी दूर करने की कोशिश करेंगे। कन्फ्यूजन क्या है कि ये जो नाम है Bande Mataram, इस नाम से एक से अधिक Newspaper जो है वो हमें देखने को मिलते हैं हिस्ट्री में। तो कौन सा वाला Newspaper किस लैंग्वेज में था, उसके एडिटर कौन थे, इसको लेकर एक कन्फ्यूजन रहता है, उसको देखने की कोशिश करेंगे। और जो दूसरा इवेंट है वो है कि आज डेथ एनिवर्सरी है Surendranath Banerjee जी की। तो ये दो इवेंट डिस्कस करेंगे हम और इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। So the first event is that on 6th of August 1905 there was a newspaper called Bande Mataram which was founded by Bipin Chandra Pal. ये जो Bande Mataram Newspaper है, it was an English weekly. English language में ये छपता था और वीकली था, यानी कि हफ्ते में एक बार आता था। ठीक है। Who was the editor of this newspaper? So the editor of Bande Mataram was Aurobindo Ghosh. Bipin Chandra Pal ने 1905 में 6 August को इसकी शुरुआत की, लेकिन इसका छपना शुरू हुआ 1906 में और जो पहले एडिटर बनाए गए वो थे औरोबिंदो घोष। काफ़ी लंबे टाइम तक औरोबिंदो घोष इस Newspaper के एडिटर थे। ठीक है, अब आते हैं कन्फ्यूजन पे। कन्फ्यूजन क्या है कि ये जो नाम है Bande Mataram, इससे रिलेटेड एक से अधिक Newspaper है। एक Newspaper की बात तो हम कर लिए, अब हम करते हैं दूसरे Newspaper की बात। जो दूसरा Newspaper है वो भी इसी नाम से है, नाम क्या है, Bande Mataram, लेकिन उसकी शुरुआत हुई थी 1909 में। कहाँ से शुरुआत हुई थी? पेरिस से। पेरिस जो फ्रांस का कैपिटल है, वहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी। और किसने की थी? तो हम हिस्ट्री में एक काफ़ी पॉपुलर नाम जानते हैं, क्या है वो नाम? मैडम bhikaji cama. मैडम bhikaji cama, ठीक है, इन्होंने ही इस Newspaper की शुरुआत की थी Bande Mataram नाम से। कब? 1909 में। कहाँ पे? पेरिस में। उस Newspaper का जो है रिलेशन इस Newspaper के साथ कितना था ये कहना मुश्किल है, लेकिन Newspaper का नाम सेम था। ठीक है, तो दो Newspaper हो गए सेम नाम से। अब एक और Newspaper देखते हैं। जो तीसरा Newspaper है वो भी है Bande Mataram, लेकिन अंतर क्या है कि वो उर्दू लैंग्वेज में छपता था। कहाँ से छपता था? लाहौर से छपता था। और कब इसकी शुरुआत हुई थी? थी 1920 में। 1920 में लाहौर से एक Newspaper छपना शुरू हुआ उर्दू लैंग्वेज में। And who was the editor of this newspaper? So editor was Lala Lajpat Rai. इस वाले Newspaper के जो एडिटर है वो कौन है?
एडिटर तो औरबिंदो घोष है, लेकिन शुरुआत bipin Chandra Pal जी ने की थी। अब हम जानते हैं कि कांग्रेस के जो तीन फेमस एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, जिसे हम शॉर्ट में लाल बाल पाल कहते हैं, लाल फॉर lala Lajpat Rai, यही lala Lajpat Rai जिन्होंने Bande Mataram नाम से 1920 में उर्दू लैंग्वेज में एक Newspaper की शुरुआत की। और लाल बाल पाल में बाल फॉर बाल गंगाधर तिलक, जिनके Newspaper हम जानते हैं, जो आ, मराठी लैंग्वेज में आती थी एक Newspaper, कौन सी Newspaper थी? केसरी। और इंग्लिश में एक Newspaper उनकी आती थी, कौन सी? द महरत्ता, ठीक है। और यहाँ जो देख रहे हैं bipin Chandra Pal जी ने शुरुआत की थी, पाल फॉर bipin Chandra Pal, ठीक है। तो तीन तीन Newspaper टोटल हमने देखा सेम नाम से, Bande Mataram. अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आता है, ये देखिए क्वेश्चन क्या है, यूपी पीसीएस प्री 1996 में पूछा गया था, who affiliated himself with the English journal Bande Mataram. English journal की बात हो रही है, इंग्लिश Newspaper की बात हो रही है। उर्दू वाला अगर होता तो उर्दू वाले के लिए lala Lajpat Rai होते, बट यहाँ क्या है, इंग्लिश है, तो इंग्लिश के लिए क्या हो जाएगा, अरविंद घोष। और अरबिंदो घोष, अरविंद घोष एक ही नाम है, अलग अलग तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दूसरे इवेंट पर। जो दूसरा इवेंट है वो है 1925 में Surendranath Banerjee जी की डेथ हुई थी। Six of August 1925 he died. He was born on tenth of November nine eighteen forty eight in Calcutta. Calcutta में जन्म हुआ था इनका। He was popularly known as Rashtraguru. इनको क्या कहा जाता था पॉपुलरली? rashtraguru. अब अगर हम मैं पूछूं rashtraguru में जो ये वर्ड है गुरु, इससे रिलेटेड एक नाम हमें देखने को मिलता है गुरुदेव। किन्हें कहा जाता था गुरुदेव? तो रविंद्रनाथ टैगोर को। तो rashtraguru किन्हें कहा गया? Surendranath Banerjee को। He cleared Indian civil services exams in 1869। 1869 में इन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज एग्जाम को पास किया था। 1869 वही साल है जब महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। He clear this exam but dismissed in 1874 from the services. 1869 में ये सिलेक्ट तो हो गए, बट क्या हुआ कि इन्हें डिसमिस कर दिया गया सर्विस से, कब? 1874 में, ठीक है। On 26 July 1876 in Calcutta he founded Indian National Association, also called Indian Association of Calcutta, with Anand Mohan Bose. Anand Mohan Bose के साथ में Surendranath Banerjee ने 1876 में कैलकाटा में एक फाउंडेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया जिसका नाम था Indian national association, या कह लें इंडियन एसोसिएशन ऑफ कैलकाटा। दोनों नाम मिलते हैं, कहीं कहीं पे आपको Indian national association मिलेगा, कहीं इंडियन एसोसिएशन ऑफ कैलकाटा मिलेगा, कहीं तो शॉर्ट में बस इंडियन एसोसिएशन में मिलता है, ठीक है, बट एक ही ये ऑर्गेनाइजेशन है।
Indian National Association was the most important nationalist organisation before Indian National Congress. हम जानते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस जो कि 1885 में इस्टेब्लिश हुआ था, इसकी फाउंडेशन हुई थी, ए ओ ह्यूम ने की थी, और ये जो है हमारी फ्रीडम स्ट्रगल में काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में हम इसे देखते हैं। लेकिन इसके इस्टेब्लिशमेंट से पहले, इसके फाउंडेशन से पहले जो एक जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन था वो यही था, Indian National Association, which was founded by Surendranath Banerjee with Anand Mohan Bose. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है 1876 में ये बन तो गया, लेकिन जब 1885 में हम देखते हैं कि कांग्रेस की स्थापना होती है, Indian National Congress was established, तो उसके एक साल बाद यानी 1886 में ये वाला जो ऑर्गेनाइजेशन है इंडियन नेशनल एसोसिएशन, ये क्या हो गया, it got merged into Indian National Congress. ठीक है, कांग्रेस में ये मर्ज हो गई। He was the editor of the Bengali, एक Newspaper छपता था द बंगाली के नाम से, which was founded by Girish Chandra Ghosh. English में ही था, गिरीश चंद्र घोष ने स्टार्ट किया था इसको, द बंगाली को, जिसके एडिटर कौन थे, Surendranath Banerjee. बाद में इस Newspaper को, ये 1862 में शुरू हुआ था ये Newspaper, और बाद में Surendranath Banerjee इस Newspaper को खरीद लिए और बाद में फिर ये उनका हो गया Newspaper. एडिटर तो वो थे ही। ठीक है, तो ये कुछ फैक्ट्स थे सुरेश, Surendranath Banerjee जी से रिलेटेड। अब हम देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है which one of the following Indian leaders, ये क्वेश्चन यूपीएससी आईएएस प्री 1999 में पूछा गया है, 1999 का क्वेश्चन है। Which one of the following Indian leaders was dismissed by the British from the Indian civil service. Indian civil service से किस इंडियन लीडर को डिसमिस किया गया था? अभी हमने देखा किनको किया गया था, तो Surendranath Banerjee, बी ऑप्शन सही है। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताऊं, ये जो ऑप्शन ए है सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये भी इंडियन सिविल सर्विसेज में थे, इन्होंने भी पास किया था एग्जाम। आर सी दत्त जो है, रमेश चंद्र दत्त, इन्होंने भी क्लियर किया था, और सुभाष चंद्र बोस ने भी क्लियर किया था। ये चारों के चारों नाम जो हैं ये इंडियन सिविल सर्वेंट रह चुके हैं, लेकिन जिनको डिसमिस किया गया था वो थे Surendranath Banerjee. ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, लास्ट है ये। Who was the founder of the Indian Association? तो जैसा हमने देखा Surendranath Banerjee. ये क्वेश्चन फोर्टी फिफ्थ बीपीएससी में पूछा गया था 2001 में। ठीक है, तो ये था, ये थे आज के इवेंट्स, दो इवेंट्स। एक तो Bande Mataram की शुरुआत हुई थी बाय bipin Chandra Pal, और दूसरा कि इसी दिन इंडिया, इंडियन एसोसिएशन के फाउंडर यानी कि Surendranath Banerjee जी की क्या है, डेथ एनिवर्सरी है। ठीक है, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you.